वैसे तो कान का दर्द अपने आप में कुछ समय में ठीक हो जाता है, लेकिन कुछ मामलों में इसके लिए आपको डॉक्टर के पास जाने की आवश्यकता होती है। अगर आपके कान का दर्द बहुत तेज़ है, यानी कि ये नॉर्मल ओवर द काउंटर दवाइयों से भी ठीक नहीं हो रहा है, तो आपको डॉक्टर के पास जाना है। अगर आपको कान दर्द के साथ लंबे समय से तेज़ बुखार है, अगर आपको या आपके आसपास किसी व्यक्ति को कान दर्द के साथ बुखार, सिर दर्द, गर्दन में अकड़न और सुस्ती जैसे लक्षण दिख रहे हैं, तो ये मेनिनजाइटिस या एन्सेफेलाइटिस के लक्षण हो सकते हैं, यानी कि मस्तिष्क की झिल्लियों में सूजन या इन्फेक्शन के लक्षण हो सकते हैं। उस कंडीशन में आपको तुरंत डॉक्टर के पास जाना चाहिए। अगर आपको बहुत तेज कान दर्द होता है और एकदम से ठीक हो जाता है, तो ये कान का पर्दा फटने का लक्षण हो सकता है। इसे नज़रअंदाज ना करें और जल्द से जल्द डॉक्टर के पास जाएँ और इलाज कराएँ। अगर आपको कान में दर्द के साथ कान से मवाद निकलना यानी कान बहना जैसे लक्षण दिख रहे हों, कान के आसपास थोड़ी रेडनेस है, लाली है, तो ये एक गंभीर स्थिति हो सकती है। ऐसी स्थिति में भी तुरंत डॉक्टर से इलाज लें। अगर आपको कान दर्द के साथ चक्कर आ रहे हैं, वर्टिगो हो रहा है, कान बजना जैसे लक्षण अनुभव कर रहे हैं या बहरापन के लक्षण अनुभव कर रहे हैं कान दर्द के साथ, तो उस कंडीशन में भी आपको डॉक्टर के पास जाना है। अगर आपको बहुत तेज़ सिर दर्द होता है और कान दर्द भी एक साथ होता है, तो उस कंडीशन में ये किसी न किसी मेडिकल कंडीशन से एसोसिएटेड हो सकता है। आप तुरंत डॉक्टर से सलाह लें, उसके बाद ही कोई दवाई लें। अगर आपको कान दर्द के साथ अस्वस्थ महसूस हो रहा है, बहुत बेचैनी सी हो रही है, तो वो भी किसी न किसी गंभीर स्थिति का लक्षण है। अगर आपके कान के आसपास सूजन है, तो भी आपको इसे नॉर्मल तरीके से नहीं लेना है। कान दर्द के साथ सूजन होना कान में, ये गंभीर स्थिति हो सकती है। कान दर्द का कई घंटों तक ठीक ना होना, बढ़ते जाना, ये कभी नज़रअंदाज ना करें। इस ऐसी कंडीशन में आपको डॉक्टर को ही दिखाना चाहिए। अगर आपके चेहरे की मांसपेशियाँ लटक रही है, ढीली-ढीली सी लग रही है, कान में दर्द हो रहा है, अगर आपके कान में से पस या खून निकल रहा है, तो उस कंडीशन में ये फेशियल लकवे का भी लक्षण होता है, तो उस कंडीशन में आपको तुरंत डॉक्टर के पास जाना चाहिए, इसे हल्के में नहीं लेना चाहिए। अगर नवजात शिशु के कान में दर्द हो रहा है या उसके साथ उसको कुछ दूसरे लक्षण दिख रहे हैं, तो तुरंत शिशु को आप डॉक्टर के पास लेके जाएँ। और ध्यान रहे कि बच्चों को आप निप्पल से दूध ना पिलाएं। निप्पल से दूध पिलाने से उनका कान दर्द बढ़ता है। बॉटल वाले बॉटल वाला दूध ना पिलाएं, बॉटल में भर के उनको आप स्तनपान ही कराएं, माँ का दूध ही पिलाएं।